आज हम adenium के प्लांट के बारे में बात करने वाले हैं। adenium के प्लांट्स में प्रूनिंग क्यों करनी है, क्यों ज़रूरी है adenium के प्लांट्स में प्रूनिंग करना, adenium की प्रूनिंग कब और कैसे करनी है और क्या केयर हमें लेनी है adenium की प्रूनिंग करते समय, और उसमें ढेर सारी फ्लावरिंग लाने के लिए हमें उसमें क्या क्या कौन सी खाद ऐड करनी है और कब खाद ऐड करनी है, वो सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे वीडियो में। नमस्कार, मैं सुप्रिया बाकल महाराष्ट्र से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Supriya's kitchen garden में। फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये adenium के प्लांट्स हैं। adenium के प्लांट्स की हम प्रूनिंग कर रहे हैं। adenium के प्लांट्स में प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। जो कोडेक्स होता है उसके ऊपर 2-3 बर्ड्स छोड़कर हमें प्रून करना है। जैसे ही हम प्रून करेंगे तो उसमें और ज़्यादा ब्रांचेस निकलेगी और पौधा घना हो जाएगा, ना कि लंबा। नीचे का जो पोर्शन देख रहे हैं आप, वो उसे कोडेक्स कहते हैं, जो मोटा पोर्शन है। और जो शाखाएं ब्रांचेस है उसकी ऊपर की, अगर वो लंबी लंबी ब्रांचेस होती है और उस पर फ्लावरिंग आते हैं तो उसकी ब्यूटी अच्छी नहीं दिखती है। और adenium के प्लांट्स की ब्यूटी तभी अच्छी दिखती है जब कोडेक्स के पास पास ही ज़्यादा फ्लावर्स हो, ज़्यादा ब्रांचेस निकल कर। इसलिए हमें adenium में प्रूनिंग करनी चाहिए। और प्रूनिंग करते समय हमें ध्यान देना होता है कि जो हम कटर लेंगे उसे आप अच्छे से स्टरलाइज कर ले और उसके बाद ही उसका यूज़ करें। और जो आप ये कटिंग्स देख रहे हैं वो भी वेस्ट नहीं जाएंगी, उसे भी आप फिर से लगा सकते हो, उसके भी नए पौधे बना सकते हो। adenium में आपको साल में 2 बार ही प्रूनिंग करनी है, एक तो अक्टूबर में या फिर फरवरी, मार्च, अप्रैल, 3 महीने में कभी भी कर सकते हो। अगर हम अक्टूबर में प्रूनिंग करते हैं तो उसका रिज़ल्ट हमें बहुत जल्दी मिलेगा, क्योंकि समर सीज़न उसका फ्लावरिंग सीज़न होता है। जैसे ही हम अक्टूबर में उसकी प्रूनिंग करेंगे तो पूरे समर भर हमें उसमें फ्लावर्स मिलेंगे। और विंटर सीज़न में आप इसकी प्रूनिंग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि विंटर सीज़न इसका डॉर्मेंसी पीरियड होता है। ये पौधा सोया हुआ रहता है तो उसे आराम से सोने दे, उसमें ना तो ज़्यादा पानी डाले और ना तो खाद डाले।
और जैसे ही विंटर सीज़न ख़त्म हो जाएगा, यानी कि फरवरी में आप उसकी प्रूनिंग कर सकते हो। उसके बाद उसमें अच्छे से खाद भी ऐड कर सकते हो। और अगर अभी तक आपने adenium में प्रूनिंग नहीं की हो तो अभी भी आप कर सकते हो। और हाँ, जब आप इसकी प्रूनिंग करोगे तो 5-6 दिन पहले इसमें पानी नहीं देना है और प्रूनिंग करने के बाद भी 5-6 दिन तक आपको इसमें पानी देना नहीं है, क्योंकि अगर आप इसमें पानी दोगे तो इसके कोडेक्स में पानी जाने का डर रहता है। जो आप कट का पोर्शन होता है उसमें भी पानी जाने का डर रहता है। ये प्लांट अपने कोडेक्स में ही पानी को स्टोर करके रखता है। वैसे भी ये डेजर्ट रोज़ कहा जाता है इसे, तो ये डेजर्ट का पौधा है तो इसे कम पानी में सर्वाइव करने वाला पौधा है। ज़्यादा पानी से इसके कोडेक्स के गलने के बहुत चांसेस होते हैं, तो आप इसमें पानी का बहुत ध्यान देना पड़ता है। जब ऊपर की मिट्टी आपको 1-2 इंच तक सूखी हुई दिखे तभी आपको उसमें पानी देना है। और हाँ, साल में एक बार आपको इसकी रिपोर्टिंग ज़रूर करनी है और रिपोर्टिंग भी आपको विंटर सीज़न छोड़कर समर सीज़न में, यानी कि फरवरी, मार्च, अप्रैल में कभी भी कर सकते हो। सबसे अच्छा टाइम है फरवरी में। रिपोर्टिंग के समय आपको इस प्लांट को मिट्टी में से निकाल कर और ऐसे खुला ही छाया में रखना है 8-10 दिन के लिए। और उसके बाद आपको उसे अच्छे से वॉश करके और उसमें कटे हुए पोर्शन पर फंगिसाइड लगाकर, कोई भी फंगिसाइड जो साफ़ आता है वो, या फिर आपके पास ना हो तो हल्दी या फिर दालचीनी पाउडर लगा सकते हो, उससे लगाकर फिर बाद में आपको उसे रिपोर्टिंग करना है। ये देखिए, हमने ये कटे हुए पोर्शन पर हम लगा रहे हैं फेविकॉल। फेविकॉल से भी ये प्रोटेक्ट हो जाता है। तो अगर आपके पास फंगिसाइड है तो आप वो लगाएं, या फिर हल्दी या फिर दालचीनी पाउडर या फिर फेविकॉल भी आप लगा सकते हो। देखिए इस तरह से इस प्लांट का कोई भी कटा हुआ पोर्शन आप खुला नहीं छोड़ सकते हो। अगर ऐसा हुआ तो वो प्लांट ख़राब हो सकता है। और जब आप इसमें वाटरिंग करेंगे 5-6 दिन के बाद, तो उसे कोडेक्स पर या फिर कटे हुए पोर्शन पर पानी नहीं गिरना चाहिए, इसका आपको ध्यान देना होगा। ये मैंने अक्टूबर में ही इसकी प्रूनिंग की थी और मैं आपको उसके रिजल्ट्स दिखाती हूँ। ये देखिए, उसके बाद हमारे सभी प्लांट्स अच्छी ग्रोथ ले चुके हैं और सभी स्वस्थ है, कोई भी प्लांट हमारा ख़राब नहीं हुआ है। और इसमें मैं आपको आगे चल के फ्लावर्स भी दिखाऊंगी कि किस तरह से अच्छी इसमें फ्लावरिंग हुई है। और इसमें हमने जो खाद ऐड की है वो वर्मी कंपोस्ट 2 मुट्ठी, एक गमले में 2 मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट और 1 चम्मच बोन मिल उसमें ऐड की है हमने, और 1 चम्मच पोटैश ऐड किया है बड़े गमले में। उस हिसाब से आप छोटे गमले में ऐड करोगे तो थोड़ा कम ऐड करना।
और इसमें हमें बार बार खाद ऐड नहीं करनी है, बस अभी हमने समर सीज़न में एक बार ऐड करनी है और एक बार रेनी सीज़न में, तो उसके बाद इसमें फ्लावरिंग अच्छे से होती रहेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें फ्लावर्स देखिए, इसमें दो टाइप में आते हैं। एक तो ये ऐसे गुच्छे वाले फ्लावर्स आते हैं और एक है सिंगल पेटल वाले। हमारे पास दोनों टाइप के भी हैं। हमारे अभी 4 प्लांट्स में फ्लावर्स आए हैं, 4 टाइप के अभी adenium खिले हैं, बाकी 4 अभी खिलने के हैं हमारे पास। ये देखिए, ये दो वेराइटीज़ बहुत ही खूबसूरत है। ये मल्टी पेटल वाले हैं ना, बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स दिखते हैं ये। और सिंगल पेटल वाले भी हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे। और कुछ प्लांट्स में हमें हमारे फ्लावरिंग होने की है, जैसे ही फ्लावरिंग होगी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। ये बहुत ही कम मेंटेनेंस वाला प्लांट है। आप टेरेस पर इसे रख दो और बहुत कम पानी इसे चाहिए, तो हमें पानी भी ज़्यादा देने का काम नहीं है इसमें। और अगर हम ज़्यादा पानी देते हैं तो हमारा प्लांट गलने के चांसेस होते हैं। इसमें एक ही प्रॉब्लम होता है, वो कि कोडेक्स का गलना। बारिश के पानी में भी इसे हम नहीं रख सकते, क्योंकि बारिश का पानी भी अगर ज़्यादा हो जाता है तो ये प्लांट्स ख़राब होने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए हमें बारिश के पानी से भी इसे बचाना होता है। अगर हम बारिश में इनको रखते भी हैं तो हमें केयर के साथ रखना होता है, वो भी हम कभी बताएंगे कि क्या केयर लेनी होगी हमें। और देखिए फ्रेंड्स, ये सिंगल पेटल वाले adenium में ये दो कलर्स है हमारे पास, ये एक है पिंक और एक वाइट भी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और सबसे बड़ी बात, प्लांट्स लगाओ, नेचर बचाओ, ऑर्गेनिक खाओ और स्वस्थ रहो। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ।